जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आप डायरेक्ट 12th के बाद सरकारी नौकरी कैसे पा सकते हैं। दोस्तों 12th के बाद बहुत सारे ऐसे जॉब है, सरकारी जॉब है जो आप डायरेक्ट पा सकते हैं। कैसे, इस वीडियो में आपको हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो को। देखिए दोस्तों, 12th के बाद देखिए जो हमारा जो दोस्तों ऑडियंस है ना, हमारे जो चैनल का ऑडियंस है, उनका पारिवारिक स्थिति उतना अच्छा नहीं है, नॉर्मल परिवार से हैं, तो वो क्या करते हैं, सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं। तो उसके लिए हम स्पेशल ये वीडियो लेकर आए हैं, ठीक है। सबसे पहले हम आपको बतलाते हैं 12th के बाद ऐसे कौन-कौन से जॉब है जिसमें आप आ, कर सकते हैं, सरकारी नौकरी कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों जो फेमस है 12th के बाद सबसे फेमस है दोस्तों एसएससी का, ठीक है ना। एसएससी का दोस्तों, एसएससी का यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इसके अंतर्गत इस एसएससी जो है ये आपका, इसके अंतर्गत ये एसएससी खुद में अपने आप में ये स्टेट है। अब इसके अंतर्गत अब जॉब निकलता है एसएससी का। जैसे कि आप भैया एसएससी जीडी का आप नाम सुने होंगे, एसएससी जीडी का, ठीक है ना। एसएससी जीडी का आप 12th के बाद एसएससी जीडी का फॉर्म भर सकते हैं। ये 10th लेवल पर भी भरा, भरा जाता है। उसके बाद दोस्तों हम एसएससी, एसएससी एमटीएस, ठीक है ना, आप एमटीएस का कर सकते हैं 12th के बाद। और सबसे पॉपुलर दोस्त, सबसे गजब का दोस्त जॉब होता है आपका सीएचएसएल का, ठीक है, सीएचएसएल का, ठीक है, एसएससी सीएचएसएल का। अभी जस्ट दोस्तों इसका नोटिफिकेशन आया है, ये 15 तारीख से ये फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग करना चाहते हैं ना दोस्त, सच कहते हैं 12th के बाद ये बहुत ही अच्छा जॉब है दोस्तों, अच्छा सैलरी भी देता है, सिर्फ आपको मेहनत करना है। कैसे मेहनत करना है वो भी हम बतलाते हैं। ये एसएससी के द्वारा ये, और देखिए एसएससी सीजीएल सीपीओ आप ग्रेजुएट हो जाइएगा तब उस उसमें आप भर सकते हैं। एसएससी से एक्साइज इंस्पेक्टर होता है, इनकम टैक्स उस सीजीएल के थ्रू बनता है। तो दोस्तों ये 12th के बाद इन सभी एक होता है आपका स्टेनोग्राफर का, ठीक है। अब देखिए दोस्तों उसके बाद हम रेलवे की बात करें, ठीक है ना, रेलवे में भी दोस्तों होता है, रेलवे में भी आप जा सकते हैं 12th के बाद। अगर आईटीआई किए होंगे तो टेक्निस-, टेक्नीशियन पोस्ट पर भी जा सकते हैं। ऐसे आप 12th के बाद आप ग्रुप डी में भी जा सकते हैं, तो होता है, इसमें मैंडेटरी नहीं है आईटीआई। देखिए ऐसा बहुत सारे पोस्ट है रेलवे में भी जिसमें आईटीआई जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आईटीआई रेलवे के लिए सबसे अच्छा है दोस्तों, उसमें अच्छा सा जॉब हो जाएगा। आप आईटीआई किए होंगे ना तो उसमें बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया जॉब है, ठीक है, रेलवे में। अब देखिए अभी दोस्तों एक और नोटिफिकेशन आया है, ये नहीं तो ये देखो सीएचएसएल वाला दोस्तों भरना स्टार्ट हो चुका है। ये अभी आरपीएफ का आया वैकेंसी, किसका, आरपीएफ का, रेलवे पुलिस फोर्स का, सॉरी आरपीएफ, ठीक है ना, रेलवे पुलिस फोर्स, ठीक है। और इसमें भी एसआई का आर, आर, एसआई का आया है, आरपीएफ में दोनों आया है। तो आप आरपीएफ में जा सकते हैं डायरेक्ट। और दोस्तों आप इजीली जा सकते हैं आरपीएफ में, क्योंकि दोस्तों इसमें देखिए मैथ पूछता है, रीजनिंग पूछता है और जीके जीएस, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश इसमें नहीं पूछता है, क्योंकि जो बिहार बोर्ड के ज़्यादातर स्टूडेंट होते हैं वो क्या होता है, उनका इंग्लिश बहुत ही वीक होता है, बहुत ही कमजोर होता है। तो आरपीएफ में आप इजीली जा सकते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों जीडी में भी इजीली जा सकते हैं। देखिए एमटीएस और सीएचएसएल में, इसमें इंग्लिश जरूरी है, इसमें होता है आपका मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस और इंग्लिश, ठीक है। इंग्लिश इसमें अच्छा होना चाहिए। आप तैयारी कैसे कीजिएगा वो भी हम अभी इस वीडियो में बतलाने वाले हैं, बने रहिए। और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब दोस्तों कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए उसके बाद दोस्तों आप आ, अभी तो 12th के बाद दरोगा नहीं बन सकते क्योंकि उसमें ग्रेजुएट ग्रेजुएशन चाहिए, ठीक है। ये सभी बढ़िया बढ़िया जॉब है, पा सकते हैं दोस्तों। और सारे हैं जैसे कि आप बिहार पुलिस में भी जा सकते हैं, ठीक है ना। बिहार पुलिस का जो निकलता है, बिहार पुलिस का, बिहार 12th लेवल पर आप जा सकते हैं। अगर आपका एज 18 साल है ना तो बिहार पुलिस में जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कोस्ट गार्ड का भी आता है दोस्तों, ठीक है ना। अब देखिए ये जो होता है जीडी में आप जीडी में बीएसएफ, एसएसएफ, सीआरपीएफ ये सभी जान बनते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारे पोस्ट हैं और अलग से भी ये निकलता है, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों, यही सारे जॉब है और बहुत सारे जॉब है जैसे कि और क्या इसमें आ, निकलता है दोस्तों बिहार एसएससी का, ठीक है ना, बिहार एसएससी का, ठीक है ना। जैसे आप यूपी से हो तो आ, you, UP UP police का भी निकलता है, ठीक है ना। आप ऐसा नहीं है कि बिहार वाला स्टूडेंट यूपी पुलिस का भी भर सकता है, झारखंड पुलिस का भी भर सकता है और वहां का स्टूडेंट भी भर सकता है, ठीक है। तब तो कंपटीशन <laughs> इतना होता है, ठीक है। तो ये बात जान लीजिए, ठीक है ना। बिहार एसएससी ये बहुत चार पाँच साल पर जॉब निकलता है, निकलता है इसका वैकेंसी, जैसे इस बार निकाला है तो अब तो आप लोग भर नहीं सकते हैं क्योंकि इससे पहले जो 12th पास कर चुके होंगे वो भर भरे होंगे बहुत सारे स्टूडेंट। ये सभी बढ़िया बढ़िया जॉब है दोस्तों। आप बैंकिंग में भी जा सकते हैं। देखिए बैंकिंग में नहीं जा सकते, बैंकिंग में ग्रेजुएशन होना चाहिए, ऐसे कलर्स के लेवल में आप 12th के लेवल भी पर बैंकिंग में निकलता है, ठीक है, ठीक है। इसके लिए आपको कंप्यूटर और का बेसिक ज्ञान होना चाहिए, ठीक है ना, चलाने के लिए कंप्यूटर। आप बैंकिंग के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो उसके लिए हम बात कर रहे हैं तो दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये हम तो कहेंगे दोस्तों आप एसएससी की तैयारी करो, अच्छा बहुत ही बढ़िया जॉब है इसमें एसएससी का सबसे फेमस, बहुत सारे स्टूडेंट एसएससी में ही जाते हैं। अब देखिए भैया हम समझ गए एसएससी की तैयारी करना है, अभी आपको नहीं पता है एसएससी क्या होता है, जीडी क्या होता है, एमटीएस नहीं पता है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है ना दोस्त। जब हम भी इस फील्ड में उतरे थे ना, हम दोस्तों सीएचएसएल का पेपर दिए थे, प्री मेरा हो गया था, मेंस में कुछ नंबर से छट गए थे, ठीक है।
तो दोस्तों हमको एक्सपीरियंस हो चुका है, ठीक है ना। कैसे जब हम तैयारी कर रहे थे ना, कंपटीशन इस क्षेत्र में आए थे ना, तो भाई सबसे पहले मैं कसम से बता रहा हूँ, कंपटीशन क्या होता है हमको कुछ पता नहीं था। ये मैंने खुद मतलब इसे इस क्षेत्र में जाने पर हमको खुद अनुभव हुआ, अरे यार ये सब है, कुछ नहीं है। अभी जो 12th पास किए ना उनको उतना पता नहीं होगा क्या होगा भाई, क्या होता है ये एसएससी क्या होता है, आरपीएफ क्या होता है, पुलिस <laughs> ये, ये वाला जानते होंगे बहुत सारे। हम तो हम शुरू में गए थे ना, जब हम कोचिंग गए थे तो हम गए थे, हम सर, सर से पूछे, आ, सर आ, हमको ऐसा जॉब बताइए हम तुरंत नौकरी पा जाए 12th के बाद। <laughs> तो वो बोले सर जी एसएससी की तैयारी करो, हमको पता नहीं था एसएससी क्या होता है। तो सर अब डर लगता था सर जी कैसे पूछे एसएससी क्या होता है। सच्ची बता रहा हूँ दोस्त, हमको ये हिम्मत नहीं हुआ कि एसएससी क्या होता है। आप जानते हैं जब ऑफलाइन क्लास कीजिएगा ना तो लड़का लड़की रहता है तो ये, यही तो हाल गड़बड़ हो जाता है। जब आप इंटर में भी पढ़ रहे होंगे ना, आप ऑफलाइन क्लास में कर रहे होंगे ना, आपको क्वेश्चन समझ भी नहीं आता होगा ना, तो बगल में अगर लड़की होगा तो आपको हिम्मत ही नहीं होगा कि पूछ पाए। ये होता है दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट के साथ। अब देखिए हम आपको बतलाते हैं दोस्तों सरकारी नौकरी आप जल्दी से कैसे पा सकते हैं। देखिए इसके लिए आपको मेहनत करना होगा दोस्त, क्या मेहनत करना होगा, हर एक चीज़ में मेहनत चाहिए। ये देखिए सरकारी नौकरी ही नहीं एक जरिया है, बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर में भी बहुत बढ़िया जॉब है। अगर आप देखिए कंप्यूटर भी सीखे हुए हैं उसमें बहुत बढ़िया कोर्स होता है, टेलियर होता है, ये सब सीखे रहिएगा। देखिए उसमें भी ऐप डेवलपर का होता है, बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं, आप पता कीजिए। देखिए बैठे नहीं रहिए, कुछ से कुछ सर्च करते रहिए, तभी आपको नॉलेज होगा। अभी आप कुछ नहीं जानते हैं ना तो आप कुछ से कुछ सर्च करते रहिए, आपको खुद एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखिए। अब देखिए हम बात करते हैं दोस्तों, जैसे कि आप कैसे जॉब पा सकते हैं। देखिए इसके लिए आपको मेहनत करना होगा। देखिए देखिए तो आपको कैसे तैयारी करना है। सबसे पहले आपको देखिए कम से कम, कम से कम आपको शुरुआती फेज में, शुरुआती फेज में कम से कम आपको 4 से 5 घंटा पढ़ना होगा, ठीक है ना। 4 से 5 घंटा नहीं होता ना भैया तो 2 से 3 ही घंटा पढ़िए, क्योंकि अभी आप आ, आ, तैयारी करने के लिए भी डायरेक्ट 4-5 घंटा पढ़िएगा। अब देखिए सभी स्टूडेंट का कैपेसिटी होता है, अपना क्षमता होता है कितना हम पढ़ सकते हैं। तो देखिए शुरुआती फेज में अभी मान लीजिए आपको होवे नहीं करता है पढ़ना है, तो पहले 1 घंटा, फिर 2 घंटा, 3 घंटा, 4 घंटा, 5 घंटा, इसी तरह आप 6 घंटा, कम से कम 8 घंटा आपको पढ़ना ही होगा। धीरे धीरे आप आदत बनाइए, एक दिन पढ़िए 2 घंटा, 2-3 दिन इसी तरह पढ़िए, अब आपको थोड़ा अपना मतलब आ, आ जाएगा, अपने मन लगने लगेगा तो आपको, आपको अनुभव होता जाएगा, हाँ भाई हम और ज़्यादा पढ़ेंगे, चार तीन घंटा 4 घंटा, इसी तरह आप बढ़ाते रहिए। कम से कम मिनिमम आपको दोस्तों 8 घंटा पढ़ना होगा। मैं दोस्तों सच्ची बता रहा हूँ, ऐसे नहीं होता है नौकरी। बहुत सारे स्टूडेंट सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। और दो, दोस्तों और देखिए कुछ कुछ चीज़ से आपको बच के रहना है। आप बुझ गए ना किस किस चीज़ से बच के रहना है। डिस्ट्रैक्शन से बचना, मोबाइल से। देखिए सोशल मीडिया जितना अच्छा है ना उससे कई गुना, उससे कई गुना दोस्तों आ, क्या कहें, बहुत ही बुरा इसका प्रभाव पड़ता है। तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझ लीजिए। और ये जो होता है ना, बुझ रहे हैं ना, इस सब चीज़ से आ, बच के रहिएगा, ठीक है। क्योंकि अगर इस चीज़ में आप जाइएगा ना तो आपको आपका टाइम बहुत जाएगा, ठीक है। दोस्तों हम देखिए आपके ही एज के हैं, ठीक है, हमको आप आपसे सीनियर है, हमको एक्सपीरियंस है कुछ, तो वही आप लोगों के साथ साझा करते हैं दोस्तों। तो इस बात को आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इतना आपको देखिए छः सात घंटा पढ़ना है। जैसे आप देखिए एसएससी की प्रॉपर आप देखिए एसएससी की तैयारी करते हैं ना, इसमें आपको देखिए मैथ नम मैथ पूछेगा, ठीक है, रीजनिंग पूछेगा दोस्तों, रीजनिंग पूछेगा। उसके बाद दोस्तों हम जीके जीएस, देखिए जीके जीएस हम सभी स्टूडेंट का कमजोर होता है, ठीक है। ये नहीं कि जीके जीएस ही तो जाना, ये कहाँ से क्वेश्चन पूछ देगा कोई पता नहीं। ऐसे आप एक्सपीरियंस हो जाएगा, आप तैयारी करने के लिए भेजिएगा ना। चार नंबर में आपका इंग्लिश, इंग्लिश दोस्तों बहुत ही बढ़िया है एसएससी के लिए। और जैसे आरपीएफ, अभी देखिए आरपीएफ का जो वैकेंसी आया है, जो दोस्त जल्द भर ही देना है दोस्त, ठीक है। अगर आपका इंग्लिश वीक है ना, आरपीएफ में भर दीजिएगा, हो जाएगा। उसमें हिंदी पूछता है, जीके जीएस और रीजनिंग। और दोस्तों आपको घबराना नहीं है। देखिए आप मैथ देखिए बहुत सारे इसे अगर आपका उतना भी आ, क्या कहें पारिवारिक स्थिति उतना अच्छा नहीं है तो आप YouTube से भी पढ़ाई कर सकते हैं, YouTube से भी पढ़ाई कर सकते हैं। ऐसे YouTube पर बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर हैं, आप सर्च कीजिए, आप पढ़ सकते हैं। ऐसे हम दोस्तों मैथ और रीजनिंग कहिएगा तो हम पढ़ा देंगे। मैंने स्टार्ट किया था एक दूसरे चैनल पर जिसका नाम है नीतीश स्टडी सेंटर, उतना रिस्पॉन्स नहीं मिला तो हम अपने ही पढ़ाई में मग्न हो गए, थोड़ा इस पर हम थोड़ा ध्यान नहीं दे। अगर आप लोग का प्यार सपोर्ट आया आता है तो हम मैथ और रीजनिंग फिर से पढ़ाना शुरू कर देंगे। Nitish study channel YouTube, Nitish study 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 centre centre YouTube channel है ये मेरा दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर प्यार सपोर्ट मिलेगा, अगर आप लोग कमेंट करके बताइएगा तो इस पर हम लोग इस चैनल पर आपको मैथ और रीजनिंग पढ़ाएंगे दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ढंग से, क्योंकि दोस्तों हमको अनुभव है किस तरह से पढ़ाना है। क्योंकि दोस्तों इससे पहले भी हम आ, घर पर थे तो हम पढ़ा पढ़ाया करते थे कोचिंग, ठीक है। तो कैसे आप लोग समझिएगा, देखिए हमारा एज अब थोड़ा ही ज़्यादा होगा, हम समझ सकते हैं कैसे स्टूडेंट को दिक्कत होगा, ठीक है। उतना एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन जितना भी है आपको समझा देंगे, ठीक है। अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो मैथ रीजनिंग हम पढ़ाएंगे। ये सिर्फ दोस्तों ये नहीं हमसे ही पढ़िएगा, एक बार पढ़ के देखिएगा, समझ आएगा तो पढ़िएगा। बाकी बात यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे बढ़िया बढ़िया टीचर है, नाम पर नहीं जाइएगा, ये बात समझ लीजिए, नाम पर नहीं जाइएगा। देखिए ऐसा नहीं है कि जो सर फेमस नहीं हुए हैं, वो बढ़िया नहीं पढ़ाते हैं, ऐसा बात नहीं है। ऐ-, ऐसे बहुत सारे टीचर हैं वो उतना उनका पॉपुलैरिटी नहीं बना है, लेकिन दोस्तों वो गजब पढ़ाते हैं। ये आपको सर्च करना होगा, खोजना होगा। अगर दोस्त कहिएगा ये भी हमें, तो ये आपको खुद करना होगा। आप देखिए चार पांच, अ, टीचर से पढ़कर देखिए कैसा अच्छा लगता है, पढ़-, अच्छा पढ़ाते हैं या फिर नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है। अगर हम तो कहेंगे दोस्तों, अगर आप साफ बिगनर हो, अभी कुछ नहीं जानते हो, अगर थोड़ा भी रुपया है तो किसी का पेड कोर्स, कोर्स लेकर पढ़ लो, ठीक है। नहीं तो हम मैथ और रीजनिंग कहिएगा तो पढ़ाएंगे ही, और जी के जी एस और इंग्लिश के लिए आपको स्पेशली खरीद लेना है। इसे यूट्यूब पर भी, यूट्यूब से भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आप सर्च कीजिएगा ना तो आपको मिल जाएगा पढ़ाई। देखिए इंसान को जब प्यास लगता है ना तो पानी उसके, अ, खु-, उसके सामने खुद नहीं आता, वो पानी पीने के लिए जाता है। देखिए प्यास, देखिए आप हैं, ठीक है, और कुआं है, तो आप ये थोड़ी भी कहिएगा कि कुआं भाई आ जाओ मेरे को पानी पिला दो, नहीं, आप कुआं के पास जाइएगा। इसी, इसी तरह दोस्त क्या कीजिएगा, अभी आपको ज़रूरत है पढ़ाई करने की तो आप खुद जाइए, आप सर्च कीजिए, ठीक है। बात मेरा समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए दोस्तों यही सभी बातें हैं दोस्तों। अगर देखिए अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट सोच रहे हैं सर हम सरकारी नौकरी नहीं करेंगे, टीचर बनेंगे, डीएलएड करेंगे, बीएड करेंगे। देखिए दोस्त वो सब भी ज़रूरी है। अगर आप इस सब जो, जो भी बनना चाहते हैं, हम तो ये प्रॉपर वीडियो सरकारी नौकरी के ऊपर लेकर आए थे, ठीक है। जो भी गरीब परिवार के लोग हैं उसके लिए बतलाए थे। अब जो भी वैसे स्टूडेंट हैं तो आप यूट्यूब पर सर्च मारकर देख सकते हैं वीडियो। अगर कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट करके बताइए, हम अगर कोई भी डाउट है ना उस पर हम डिटेल में वीडियो लेकर आएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में। आ, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिएगा, लाइक ही हमारे लिए सबसे बड़ा है, महत्वपूर्ण, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।